आम आदमी पर पहले करोना और अब महंगाई की मार पढ़ रही है। डीजल पेट्रोल के दाम में लगी आग अब आदमी की रसोई तक पहुंच गई है। टमाटर लाल हो गया है वहीं प्याज और अन्य सब्जियों के भाव भी आसमान पर पहुंच गए हैं। पेट्रोल डी इस समय प्याज के दामों में व्रेति होती है। क्योंकि प्याज की नई फसल अभी नहीं आई होती है और स्टोर से पुराना प्याज ही मंडियों में आ रहा है। टमाटर भी महंगा है, महराष्टर का टमाटर शुरू नहीं हो पाया है। अन्होंने कहा कि अगले एक महीने तक टमाटर प्याज सस्ता होने की कोई उमेद नहीं है फिलहालती वाली तक टमाटर प्याज लोगों के आंसु निकालते रहेंगे वहीं सबजियों के बड़े दामों से लोग खासे परिशान हैं गरियर्णियों का कहना है कि टमाटर और प्याज के दाम आसमन छू रहे हैं ज मेंगा भी बहुत अती होगी। मतर, तमाचार जो लोग 20, 30 रुपे, 30 रुपे थे, 80, 30 रुपे थे, 80, 80 रुपे किलो मेंगा है। मेरा नाम प्रभा कमद। सब्जी कुछ जारा ही महेंगे होगी। जैसे हमों पूछ रहते हैं तो यह खीरा वेरा है, जो भी है। मर्टर बहुत महेंगे हैं, तो सारी ही सब्जियां और मुस्ट महेंगी होगी। सब लोग इतना है पर तोड़ी कर सकते हैं, कितनी महेंगी सब्जी लेंगे। पर फिर भी चलो खाने पीने के लिए जो जिरूरी आइटर मुस्टी हो लेनी के पर तिया ज्यादा नी तो कम लेंगे। सारी चाजे बहुत महेंगी। सब्जी महेंगाई। तो अगर ठोड़ा सा ठीक होता तो प्याज भी ने चाह से पहते हैं तो थोड़े पंचतालिस भी आदी है। तो इस तरह से जो अब प्याज के वेर तो कोई सब्जी नी बनेगी। टमाटर के लो नाल भी ले तो प्याज तो लेना ही पड़ता है। अगर रात प्याज कोई से जो सब्याज के लिए काम आड़ने की दी तो बहुती जादा है। इसलिए जादे रहे पार्जी सा रहा है। तो थोड़ा मतलब प्यास को महाना थे लेट प्या देना थे निए इसकता ही नगता है। लेट इने जगागा हो चुटी कि हमारी कोशिब बाद कुछ तू हो और ही है लोगाई के दौर में जो 20-25 ना तका हो और 40-60 ना है तुमाटर के रहे देख लगा त्यास देख लो तू हर चीज नहीं गी